हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ ककोड़ा की सब्ज़ी। तो इसके लिए इंग्रेडिएंट देख लेते हैं।
इसके लिए मैंने लिया है ढाई सौ ग्राम ककोड़ा। टमाटर को मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया और लंबे लंबे पीसेस में भी काट लिया है। मैंने प्याज भी लिया है। प्याज मोटे मोटे टुकड़ों में काटा और एक प्याज का मैं पेस्ट बना रहा टमाटर का। अब हम एक पैन में तेल लेंगे और उसे अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे। अब हम इसमें ककोड़ा को भूनने के लिए डाल देंगे। हमें ककोड़ा को धीमे धीमे आंच में भूनना है। इसे अच्छी तरीके से उलट पुलट कर चारों तरफ़ से भून लेना है, नहीं तो ये थोड़ा जल सकता है। अब इसमें थोड़ा हल्दी ऐड कर लेते हैं, जिससे कि इसका कलर थोड़ा ग्रीन आएगा और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसलिए इसमें मैंने हल्दी अभी डाल दिया हुआ है। हल्दी मैं बाद में भी डालूँगी, लेकिन ये इसका कलर अच्छा रहने के लिए मैंने हल्दी इसमें थोड़ा सा ऐड कर दिया है। अब देखिए ये थोड़ा भूनने लगा है, लेकिन इसे और एक दो मिनट भूनना होगा। ये देखिए फाइनली ये भून चुका है। अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे और जो मोटे साइज़ के मैंने प्याज काटे थे उसे हम भी भून लेंगे। इसे भी हमें दो तीन मिनट तक भूनना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि प्याज बहुत जल्दी गल जाता है। तो देखिए दोस्तों, हमारा जो प्याज है वो गल चुका है। तब हम इसे भी एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे और अब हम इसकी सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने पैन में तेल लिया है, उसमें जीरा डाल दिया है। जीरा जब चटक जाए तब इसमें हम जो प्याज का हमने पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। एक से दो मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें पेस्ट किया हुआ टमाटर भी ऐड कर देंगे और इसे भी हम दो से तीन मिनट अच्छी तरीके से भून लेंगे। इसे हमें लगातार चलाते हुए भूनना है, नहीं तो ये जल सकता है। तो इसमें अब हम डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और इसके बाद हम डालेंगे धनिया पाउडर और उसके बाद डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। हमें ध्यान रखना है कि मसाले जो है जले नहीं, इसके लिए हमें इसे धीमे आंच पे धीरे धीरे चलाते हुए भूनना है। और जब मसालों से ऑयल रिलीज़ हो जाए तो इसका मतलब हुआ कि हमारे मसाले जो है भून चुके हैं। ये देखिए हमारा मसाला भून चुका है। अब इसमें पानी ऐड कर देते हैं। पानी ऐड कर लेना है और ये ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि जो ककोड़ा है वो जल्दी गल जाता है और भूनने में वो आधा गल चुका है। तो अब हम इसे एक बॉयल आने देंगे, उसके बाद उसमें ककोड़ा डाल देंगे। मैंने ककोड़ा डाल दिया है। अब इसे हम तीन से चार मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। अब हम इसमें नमक ऐड कर देते हैं और उसके बाद हम इसमें मोटे मोटे साइज़ के जो टमाटर हमने काटे थे वो भी डाल लेते हैं। इससे क्या इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। अब हम लास्ट में इसमें डालते हैं गरम मसाला। गरम मसाला ज़रूर डालें। इसके बाद हम इसमें प्याज जो हमने भुना हुआ था उसे डाल दिया है। अब हम इन सबको डाल के कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से पका लेंगे। और ये देखिए, जो हमारी सब्ज़ी है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। बिल्कुल झटपट तरीके से, बिल्कुल जल्दी।
बनने वाली रेसिपी है तो ये आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा।